नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे pnb share के बारे में, जो कि हमको पॉजिटिव मार्केट के अंदर भी हमको यहाँ पे लगभग आधा परसेंट नेगेटिव जो है वो पिछले दिन देखने को मिली है। सो बार बार आप देखिए यहाँ पे अपने हायर लेवल्स के आसपास लगभग 38 39 के आसपास आने के बाद एक अच्छा खासा इसको रेजिस्टेंस देखने को मिला है और सेम हमको पहले भी ऐसा ही यहाँ पे पिछले दिनों भी देखने को मिला। आप देखिए एक अच्छी खासी हमको यहाँ पे एक रेड कैंडल जरूर देखने को मिली थी वॉल्यूम के साथ, काफ़ी बहुत बड़ा यहाँ पे वॉल्यूम का इस लेवल को तोड़ने की कोशिश की लेकिन तोड़ नहीं पाया। उसके बाद आप देखिए उसी दिन हमको यहाँ पे फिर से लोअर लेवल्स के आसपास देखने को मिला और उसके अगले दिन आप देखिए लगातार तीन दिनों से यहाँ पे लगातार शेयर जो है वो गिरता ही हमको देखने को मिल रहा है। तो क्या यहाँ पे अभी pnb share के अंदर और भी गिरावट आ सकती है और जिस लेवल के आसपास पहले यहाँ पे गया था फिर से क्या इसी लेवल के आसपास हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है? और यहाँ पे अगर आपको बाइंग वगैरह करनी है तो किन लेवल्स के ऊपर आप इसके अंदर बाइंग वगैरह कर सकते हैं और यहाँ पे अभी या क्या बाइंग के लेवल अभी आपको देखने को मिल रहे हैं या नहीं। सो जाने के लिए यहाँ पे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सकें। तो सबसे पहले आप देखिए आज के पिछले दिन हमको यहाँ पे पीएनबी में लगभग आधा परसेंट नेगेटिविटी यहाँ पे देखने को मिली है और यहाँ पे शेयर आप देखिए लगभग पिछले तीन दिन, एक दिन, दो दिन और तीन दिन लगातार हमको यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। और उससे पहले भी आप देखिए उसका जो हाई था लगभग यहाँ पे 39.50 का था, उसके अगले दिन इसका जो हाई है वो लगभग यहाँ पे और नीचे हो गया, उसके अगले दिन फिर से हमको हाई जो है वो निचले लेवल तक देखने को मिला। सो लगातार यहाँ पे जो हाई है इसके लगातार नीचे की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिला। अगर मान लीजिए कोई भी हाई के आसपास अगले दिन हमको कैंडल जरूर अपसाइड की ओर जाती हुई देखने को मिली, भले ही यहाँ पे हमको क्लोजिंग रेड के अंदर देखने को मिलती, तब भी हम यहाँ से कह सकते हैं कि यहाँ से जो गिरावट है वो थोड़ी कम हो सकती है और यहाँ से अपसाइड की ओर मोमेंटम एक बन सकता है। लेकिन हमको सेम ऐसा नहीं देखने को मिला। अगर हम पंद्रह मिनट की बात करें तो आप देखिए यहाँ पे पंद्रह मिनट में लगातार शेयर जो है वो यहाँ पे डाउन ट्रेंड के अंदर ही हमको यहाँ पे देखने को मिला है पिछले चार तीन चार दिनों के अंदर अंदर से। सो अभी यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल सकता है। सो यहाँ पे आप देखिए एक और चीज़ यहाँ पे जो यहाँ पे एक अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ हमको यहाँ पे एक अपसाइड की ओर मोमेंटम जो है वो देखने को मिला था। यहाँ पे सिर्फ एक ही दिन हमको यहाँ पे काफ़ी बड़ा वॉल्यूम देखने को मिला था, लेकिन अगले तीन दिन यहाँ पे जो भी हमको यहाँ पे अपसाइड की और रैली देखने को मिली थी, अगले तीन दिन के अंदर अंदर ही यहाँ पे हमको वो आधी रैली जो है वो यहाँ पे तहस नहस होते हुए देखने को मिली। आप देखिए इस लेवल से यहाँ पे इतनी बड़ी तक रैली यहाँ पे अपसाइड तक आई थी और अगले तीन दिन में यहाँ पे जो रैली है वो सारा लगभग यहाँ पे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो रैली हमको देखने को मिली थी, एक ही दिन वो यहाँ पे सारी कंज्यूम होती हुई देखने को मिल रही है। और अभी लगभग आप देखिए twenty day exponential moving average के ऊपर यहाँ पे अभी इसने पिछले दिन ही जरूर एक यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ हमको देखने को मिला है। लेकिन अभी भी हम देखेंगे कि अगर इस लेवल को यहाँ पे ये तोड़ देता है, क्योंकि लगातार आप देखिए तीन दिन से निचले लेवल तक ये आता हुआ देखने को मिला है, सिर्फ एक इसमें यहाँ पे पॉजिटिव बात है कि आप देखिए जो हमको अच्छे बाइंग जो देखने को मिली थी वो यहाँ पे आप, आप देखिए काफ़ी अच्छा हमको वॉल्यूम देखने को मिला था। उसके अगले दिन जो है वो हमको यहाँ पे रेड कैंडल देखने को मिली है, वो आप देखिए उसमें थोड़ा हमको वॉल्यूम कमी देखने को मिली और उसके अगले दिन आप देखिए दो दिन फिर से हमको रेड कैंडल देखने को मिली और उसमें फिर से हमको यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो कम होता हुआ देखने को मिला है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो डाउन ट्रेंड यहाँ पे चल रहा है पिछले तीन दिन से वो यहाँ पे कमज़ोर होता हुआ थोड़ा सा हमको देखने को मिल रहा है। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से मतलब कि दूर यहाँ पे निचले लेवल तक हमको ज़रूर आता हुआ देखने को मिल सकता है, लेकिन कोई बड़ी हमको यहाँ पे कैंडल आने के आसार थोड़ी कम लग रहे हैं। जैसे हमको इस कैंडल के आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी हमको कैंडल जो है वो देखने को मिल रही थी। सो ऐसी कैंडल आना थोड़ा यहाँ पे अभी मुश्किल हो सकता है। सो लेकिन अभी भी डाउन ट्रेंड जो है वो चल रहा है, हो सकता है कंसोलिडेट करते करते यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो धीरे धीरे कम होता जाए। सो जब तक वॉल्यूम जो है वो धीरे धीरे अगर कमी होती जाएगी तो इसका मतलब यही होगा कि ये जो डाउन ट्रेंड तो यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है पिछले तीन दिन से, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम के साथ यहाँ पे सेलिंग हमको नहीं देखने को मिली। अगर मान लीजिए वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हमको इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलता है तब हम यहाँ से कह सकते थे कि आपको पीएनबी से निकल जाना चाहिए। यहाँ पे वॉल्यूम के साथ लोग यहाँ पे सेलिंग करनी अभी स्टार्ट कर चुके हैं pnb share के अंदर। सो यहाँ पे ऐसा हमको नहीं देखने को मिला, जो कि यहाँ पे एक अच्छी बात है। एक और चीज़ यहाँ पे आप देखिए, इसने लगभग 39 के आसपास यहाँ पे दो तीन बार यहाँ पे अपना रेजिस्टेंस यहाँ पे बनाया है। पहली बार आप देखिए इस लेवल को तोड़ने के बाद यहाँ पे हमको एक बार अपसाइड की ओर जाने की कोशिश की, लेकिन इस लेवल को तोड़ नहीं पाया और यहाँ से फिर से गिरावट आई। दूसरी बार फिर से आप देखिए इस, इस लेवल को यहाँ पे इसने रीटेस्ट किया और यहाँ पे फिर से हमको एक अच्छी यहाँ पे आप देखिए ग्रीन रेड कैंडल यहाँ पे देखने को मिली। तीसरी बार फिर से हमको यहाँ पे इसने टेस्ट करने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे इस लेवल को तोड़ नहीं पाया। सो यहाँ पे मैं कहूँगा जब तक इसका जो यहाँ पे इस लेवल को तोड़ता नहीं है तब तक यहाँ पे फ्लैश बाइंग की अभी कोई पोजीशन यहाँ पे नहीं बनती है। अगर आपको यहाँ पे शॉर्ट टर्म का व्यू बनाना है, लेकिन अगर मान लीजिए आपको दो तीन दिन का यहाँ पे व्यू बनाना है तो यहाँ पे मैं कहूँगा आप देखिए लगभग इस लेवल के आसपास से हमको यहाँ पे एक अच्छी खासी इस लेवल के ऊपर जब भी यहाँ पे शेयर जाएगा तब थोड़ा सा हमको मोमेंटम जो है वो फिर से इस लेवल को तोड़ने की और कोशिश कर सकता है। सो इस लेवल के आसपास अगर यहाँ पे जाता है लगभग थर्टी सिक्स पॉइंट एटी के ऊपर, अगर यहाँ पे मैं पंद्रह मिनट के ऊपर दिखा देता हूँ आपको। सो ये जो इसका यहाँ पे इसका जो रेजिस्टेंस अभी बना हुआ है, पहले इसका सपोर्ट का काम कर रहा था। आप देखिए यहाँ से एक बार अपसाइड की और रैली आने के बाद इस लेवल के आसपास इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर से थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे ये जो मूव है वो यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। उसके बाद हमको गिरावट देखने को मिली। यहाँ पे भी आप देखिए इस लेवल के आसपास दोबारा इसने इस लेवल के यहाँ पे टेस्ट करने की कोशिश की और उसके बाद आप देखिए इसके ऊपर यहाँ पे नहीं सर्वाइव कर पाया और फिर से हमको निचले लेवल तक ही आता हुआ देखने को मिला। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल इस लेवल को बार बार इसने लेवल ने रीटेस्ट किया और इसके ऊपर निकलने की कोशिश की, लेकिन नहीं जा पाया। सो ये लेवल इसका काफ़ी यहाँ पे मैं कहूँगा क्रूशियल पॉइंट है। यहाँ पे इसका अच्छा या खासा यहाँ पे रेजिस्टेंस बना हुआ है thirty six point seventy five के आसपास। सो अगर मान लीजिए thirty six point seventy five के ऊपर यहाँ पे हमको आधा घंटा यहाँ पे सस्टेन करता हुआ देखने को मिलता है, तब आप यहाँ पे एक छोटी सी बाय की कॉल यहाँ पे ले सकते हैं। इसके अंदर एक दो दिन की और उसके बाद इसका जो टारगेट होगा वो लगभग आप देखिए थर्टी नाइन के लेवल के आसपास का यहाँ पे इसका टारगेट हो सकता है। अगर आप चाहें तो इसका जो प्रीवियस हाई था इस लेवल के आसपास थर्टी एट पॉइंट फिफ्टी के आसपास का अपना यहाँ पे जो टारगेट है वो यहाँ पे रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से आप देखिए फिर से हमको सेलिंग जो है वो आती हुई देखने को मिली थी। आप कैंडल यहाँ पे देख सकते हैं, हमको एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। उसके बाद देखिए इस लेवल के आसपास से हमको यहाँ पे पहले भी आप देखिए सेलिंग देखने को मिली थी और उसके बाद फिर से हमको यहाँ पे इस लेवल के आसपास सेलिंग जो है वो देखने को मिली। सो इस लेवल के आसपास हमको यहाँ पे सेलिंग भी बार बार देखने को मिलती है। यहाँ पे मैंने जो आपको चीज़ बताई थी, आप देखिए पहले यहाँ पे हमको एक अच्छे खासे वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला, उसके अगले दिन फिर से यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो हमको ज़्यादा देखने को मिला। देखिए अगले दिन से उसके बाद जो तीसरे दिन हमको फिर से डाउन ट्रेंड देखने को मिला और यहाँ पे भी हमको वॉल्यूम जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। सो ऊपर के इस लेवल के आसपास यहाँ पे थर्टी एट पॉइंट फिफ्टी या थर्टी नाइन के आसपास हमको यहाँ पे सेलिंग जो है भरपूर यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो यहाँ पे शॉर्टर टाइम के यहाँ पे जो लेवल है मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, अगर यहाँ पे थर्टी इस लेवल को तोड़ने के बाद उसके ऊपर यहाँ पे थर्टी नाइन के ऊपर यहाँ पे सस्टेन कर जाता है, तभी आपको यहाँ पे मैं कहूँगा लॉन्ग टर्म की या शॉर्ट टर्म की थोड़ी फ्रेश पोजीशन बाय की ओर यहाँ पे आप रख सकते हैं। सो अभी यहाँ पे twenty day exponential moving average का यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद थोड़ा ऊपर की ओर हमको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर मान लीजिए आपको यहाँ पे सेलिंग वगैरह की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी तो आप देखिए ये जो हमको यहाँ पे काफ़ी बड़ी यहाँ पे जो कैंडल देखने को मिली है, इस लेवल के थर्टी फोर पॉइंट फिफ्टी के नीचे यहाँ पे अगर हमको जाता हुआ देखने को मिलता है तब आप यहाँ पे थोड़ी अपनी शॉर्ट की पोजीशन भी बना सकते हैं। लेकिन अभी मैं कहूँगा यहाँ पे अभी एक दो दिन, एक आधा दिन यहाँ पे लग सकता है इस लेवल तक आने के लिए। यहाँ पे हो सकता है twenty day exponential moving average से थोड़ा सा यहाँ पे फिर से संभल जाए और यहाँ पे हमको थोड़ा इसी लेवल के आसपास कंसोलिडेट भी करता हुआ देखने को मिल सकता है। सो बाइंग का मैंने आपको इंट्राडे दो दिन का यहाँ पे लेवल बता दिया, इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है तो आप बाय बना सकते हैं, टारगेट आपका लगभग ये होगा। और अगर इस लेवल के ऊपर हमको यहाँ पे जाता है तो आप शॉर्ट टर्म के लिए अच्छी खासी यहाँ पे पोजीशन बाय के भी यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद उसका अगला जो है लगभग टारगेट है वो फोर्टी थ्री फोर्टी फोर के आसपास यहाँ पे हमको अगला इसका टारगेट जो है वो देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें पिछले दिन की तो आप देखिए पिछले दिन हमको सोलह, पिछले पहले आप देखिए तेरह, बारह बारह, तेरह, पंद्रह, सोलह परसेंट के आसपास हमको डिलीवरी देखने को मिली थी और पिछले दिन लगभग तेईस परसेंट के आसपास हमको डिलीवरी देखने को मिली है। सो जो कि यहाँ पे एक अच्छी बात है, यहाँ पे हमको डिलीवरी जो परसेंटेज है वो यहाँ पे थोड़ी सी इंक्रीज होती हुई देखने को मिली है और डिलीवरी क्वांटिटी भी आप देखिए लगभग पिछले पिछले दिन से हिसाब से यहाँ पे हमको ठीक ठाक सी यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिली, लेकिन कोई कोई बहुत बड़ा नंबर नहीं है जिससे हम यहाँ से कह सकते हैं कि यहाँ से हमको एक रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे भी बिल्कुल न्यूट्रल पोजीशन है। अगर आपको बाय की पोजीशन ही लेनी है तो लेवल्स मैंने आपको बता दी है, सेल की अभी पोजीशन यहाँ पे नहीं बनती, आप थोड़ा वेट कीजिए, अगर हमको पूरा कंफर्म होगा तभी हम लोअर लेवल्स के आसपास यहाँ पे सेल वगैरह की पोजीशन वगैरह बनाने की कोशिश करेंगे। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो लोग शेयर मार्केट के अंदर नए हैं और यहाँ पे शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में DEMAT ACCOUNT का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके DEMAT ACCOUNT खुलवा सकते हैं फ्री में और आज ही यहाँ पे शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। जो लोग इंट्राडे के अंदर अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं डेली इंट्राडे कॉल्स प्रोवाइड करता हूँ जिससे कि आप अच्छा खासा मुनाफा जो है यहाँ पे डेली के लिए कमा सकते हैं।
सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।